तो चलिए बनाते हैं एक ऐसी रेसेपी जो सभी को पसंद आती है, बच्चे बड़ो सभी को, आप इसको बहुत ही सस्ती में बना सकते हैं, देखिए कितना बढ़िया सा टेक्शियर आया है, बहुत क्रिस्पी बनता है, और सिर्फ एक आलू में अप धेर सारा ये फ्राइज तो चलिए शुरू करते हैं, यहां पर मैंने एक बॉल में ले लिया है, यानि कि उबला हुआ आलू हमें ले लेना है, मैंने सिर्फ एक ही लिया है, अब हम इसको अच्छा से मैश कर लेंगे, मैश कर लेने के बाद इसमें हमें डाल देना है, तीन चोटी चममच कॉर्ण फ्ल अब हम इसको अच्छा से मिला देना है, मिलाते हुए हम इसका डोव प्रिपेर कर लेंगे, यह इसली बाइन हो जाता है, और ध्यान रहे कि इसमें चंक्स नहीं रहना चाहिए, तो यह दिखे, यह रेडी हो गया है, अब हम दूसरी तरफ एक जीपर ले लेंगे, यह इस त इसे एक तरफ से cut कर लेना है, तो पहले हम सर्फ एक तरफ से ही cut करेंगे, यह दिखे यह इसली cut हो गया, अब हम इसके अंदर तेल को grease कर ना है, तो हम चारो तरफ अच्छे से कौने-कोने तक तेल को अच्छे से grease कर लेंगे और अब हम आलूवाले मसाले को जो हमने डो प्रिपियर किया था उसको इसके अंदर रखेंगे और अब हमें इसे हातों से प्रेस करते वे स्कॉार शेप देना है इसली से ले लेता है ये और बिल्कुल चिपकता नहीं है तो ये दिखिए, ये मैंने अच्छे से प्रस कर दिया है और ये square shape भी हो गया है, अब हम दूसरी तरफ जीपर को काट लेंगे और इस तरीके से निकाल लेंगे, अब हम एक knife के help से इसे इस तरीके से cut करेंगे, आप चाहिए तो इसे थोड़ी दरीकली फ्रिज में भी रख सक चाहिए, और सबसे पहले हमें ध्यान ये रखना है कि जब तक थोड़ा सा आलू, यानि कि fries हमारा पके नहीं, हम इसे चरचन नहीं करेंगे, जब थोड़ा ये पक जाए, तब हम इसको हिलाएंगे और दूसरी तरफ फ्लिप करेंगे, नहीं तो ये तूट जाएगी, तो ब बहुत मज़ेदार रेसिपी है, बहुत आसान से बहुत कम मिनट में आप इसको बना सकते हैं, ये देखी बनकर बिल्कुल तयार है, और बस इसे आप सर्फ किजिए, सॉस या फिर चटनी के साथ, तो चली हम देखते हैं, एक तोड़ करके भी कैसा बना आई है, ये किजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी, थैंक यू